तू झूठी मैं मक्कार से बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाने के बाद एक्टर ranbir kapoor अपनी मोस्ट अवेटेड फिल्म Animal को लेकर सुर्खियों में हैं। जनवरी में फिल्म का पहला पोस्टर रिलीज किया गया था, जिसमें एक्टर का एक्शन अवतार नजर आया था। वहीं फिल्म का प्री टीजर 11 जून को रिलीज किया गया था, जिसमें रणबीर के खूंखार लुक ने फैंस की एक्साइटमेंट को और बढ़ा दिया था। पहले फिल्म गदर 2 और OMG 2 के साथ 11 अगस्त को रिलीज होने वाली थी, लेकिन फिर पोस्ट प्रोडक्शन के अधूरे काम के कारण इसकी रिलीज डेट को आगे बढ़ा दिया गया था, जिसके बाद से फैंस फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। अब फिल्म का नया पोस्टर रिलीज कर दिया गया है। इसी के साथ फिल्म की रिलीज डेट का भी ऐलान कर दिया गया है। टी सीरीज ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर Animal का नया पोस्टर रिलीज किया है, जिसके कैप्शन में लिखा है कि वह खूबसूरत है, वह जंगली है, उसका गुस्सा आपको 28 सितंबर को देखने को मिलेगा। बता दें कि पोस्टर में रणबीर नीले कलर का ब्लेजर पहने, चश्मा लगाए, हाथ में लाइटर लिए सिगरेट पीते नजर आ रहे हैं। लंबे बालों में एक्टर का लुक काफी इंप्रेसिव लग रहा है। फिल्म का टीजर 28 सितंबर को 10 बजे रिलीज किया जाएगा। फिल्म की रिलीज डेट की भी अनाउंसमेंट हो गई है। ranbir kapoor और रश्मिका मंदाना स्टारर यह फिल्म 1 दिसंबर 2023 को सिनेमाघरों में दस्तक देगी। बता दें कि ranbir kapoor की फिल्म Animal कंगना रनौत की इमरजेंसी के एक हफ्ते बाद रिलीज होगी। हालांकि सिनेमाघरों में रणबीर की टक्कर Vicky Kaushal starrer film Sam Bahadur और एक्सेल एंटरटेनमेंट की फिल्म फुकरे 3 से होगी। Animal का निर्देशन संदीप रेड्डी वांगा ने किया है। संदीप को सुपरहिट फिल्मों के लिए जाना जाता है। इससे पहले वह Kabir Singh और अर्जुन रेड्डी जैसी फिल्में बना चुके हैं। Kabir Singh के बाद संदीप की यह दूसरी हिंदी। शाहिद कपूर की इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई की थी। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 278 करोड़ से अधिक का कारोबार किया था। इस फिल्म से भी संदीप को बड़ी उम्मीद है। फिल्म में ranbir kapoor मुख्य भूमिका में हैं। इसके अलावा उनके साथ रश्मिका मंदाना, अनिल कपूर और बॉबी देओल भी नजर आने वाले हैं। दोस्तों, क्या यह जवान की तरह 1000 का कारोबार करेगी? प्रिडिक्शन करके कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। दोस्तों, अगर आपको हमारा Video पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।